नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले भारतेंदु युग के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर। Hindi sahitya के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, किसी न किसी एग्जाम में ज़रूर आते हैं। चलिए शुरू करते हैं, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, सभी प्रश्न जो है वो एग्जाम में आए हुए हैं। पहला क्वेश्चन है, चौरासी वैष्णवन की वार्ता के रचयिता का नाम क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चौरासी वैष्णवन की वार्ता के रचयिता का नाम क्या है? नंददास, सूरदास, गोकुलनाथ या नाभादास? तो आपका सही आंसर होगा चौरासी वैष्णवन की वार्ता के जो रचयिता हैं वो हैं गोकुलनाथ। आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी पुस्तक ब्रिज भाषा गद्य में लिखी गई है? बताइए दोस्तों, पाहुल दोहा, भारत भारती, भक्तमाल या अष्टयाम? तो ब्रिज भाषा गद्य में लिखी गई है डी अष्टयाम। अष्टयाम का रचना काल क्या है? बताइए दोस्तों, अष्टयाम का रचना काल क्या है? 1600 ईस्वी, 1603 ईस्वी, 1700 ईस्वी या 1800 ईस्वी? तो अष्टयाम का जो रचना काल है वो है 1603 ईस्वी। आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन है, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता के रचयिता कौन है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गोकुलनाथ, वल्लभाचार्य, नाभादास या गोसाई विठलनाथ? तो दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता के जो रचयिता हैं वो हैं गोकुलनाथ। गोकुलनाथ की दोनों रचनाओं के बारे में पूछा जाता है, चौरासी वैष्णवन की वार्ता और दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता। याद रखिए वैष्णवन की वार्ता जो है वो गोकुलनाथ की है। अगला क्वेश्चन है, चंद छंद वर्णन की महिमा के रचयिता कौन है? लाल कवि, सुरति मिश्र, चंद्रवरदाई, गंग कवि। तो चंद छंद वर्णन की महिमा के जो रचयिता हैं वो हैं गंग कवि। आंसर होगा डी। चंद्रवरदाई की रचना तो आपको पता ही होगी, पृथ्वीराज रासो, बहुत बार पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रेम सागर की रचना किस लेखक ने की है? बताइए दोस्तों, प्रेम सागर की रचना सदल मिश्र ने की है, लल्लू लाल ने, सदा सुखलाल ने या इंशाअल्लाह खान ने? देखिए दोस्तों, सदल मिश्र की रचना है नासी पे नासिकेतोपाख्यान, जो कई बार पूछी जाती है। लल्लू लाल की है प्रेम सागर, तो ये प्रेम सागर किसकी है? लल्लू लाल की। मुंशी सदा सुखलाल नियाज की कौन सी है? सुख सागर। सुख से याद रखना, सुखलाल की कौन सी रचना है? सुख सागर। इंशाअल्लाह खान की कहा जो रानी केतकी की कहानी है वो है। अगला है, उदयभान चरित्र किस रचना का दूसरा नाम है? तो उदयभान चरित्र जो है वो है किस रचना का दूसरा नाम है? आंसर होगा डी, रानी केतकी की कहानी। अगला क्वेश्चन है, लल्लू लाल जी कहाँ के निवासी हैं? बताइए दोस्तों, लल्लू लाल जी कहाँ के निवासी हैं? आपका सही आंसर है आगरा, बनारस, दिल्ली या कलकत्ता। तो इसका सही आंसर होगा ए, आगरा। इनमें से मुंशी सदा सुखलाल नियाज की रचना कौन सी है? बताइए दोस्तों, अभी मैंने बताया था प्रेम सागर, सुख सागर, नासिकेत उपाख्यान या इंशा अल्लाह खान। तो नासिकेत उपाख्यान किसकी रचना है? सदल मिश्र की, प्रेम सागर लल्लू लाल की, इंशा अल्लाह खां तो लेखक है, इनकी रचना है रानी केतकी की कहानी। तो सदा सुखलाल की जो अभी मैंने आपको हिंट दिया था, सुख से सुख सागर, सदा सदा सुखलाल की जो नियाज की रचना है वो है सुख सागर। आंसर होगा बी। लाल चंद्रिका किससे संबंधित है? बताइए दोस्तों, लक्षण ग्रंथ से, श्रृंगार वर्णन से, राज प्रशस्ति से या बिहारी सतसई की टीका से? तो लाल चंद्रिका जो है वो है बिहारी सतसई की टीका। आपका आंसर होगा डी। अगला क्वेश्चन है, सर सैयद अहमद खां किस भाषा के विरोधी थे? आपको पता होना चाहिए सर सैयद अहमद खां किस भाषा के विरोधी थे? उर्दू के, अंग्रेजी के, फारसी के या हिंदी के? तो ये थे हिंदी के विरोधी। याद रखिए, डी आपका आंसर होगा हिंदी। उर्दू के समर्थक फ्रांस के विद्वान कौन थे? बताइए दोस्तों, मैक्स मूलर, मैकाले, ग्रियर्सन या गारसा दी तासी। तो उर्दू के समर्थक थे गारसा दी तासी। अगला क्वेश्चन है, राजा भोज का सपना पुस्तक के लेखक कौन है? इंशाअल्लाह खान, लाला श्रीनिवास दास, राजा लक्ष्मण सिंह या राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। तो राजा भोज का सपना जो है वो है राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की। राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की जितनी भी पुस्तक है उनके बारे में पूछ लिया जाता है, आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, लाल चंद्रिका के रचयिता कौन है? केशव, सदा सुखलाल, बिहारी या लल्लू लाल? तो लाल चंद्रिका के जो रचयिता है वो लल्लू लाल है और लाल चंद्रिका बिहारी सतसई की टीका है। मानव धर्मसार पुस्तक के लेखक कौन है? बालकृष्ण भट्ट, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, अध्यापक पूर्ण सिंह, राजा लक्ष्मण सिंह। तो मानव धर्मसार और राजा भोज का सपना दोनों ही पुस्तकें राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की। आंसर होगा बी। अगला है, फ्रेडरिक पिनकॉट भारत में किस भाषा के समर्थक थे? बताइए दोस्तों, फ्रेडरिक पिनकॉट भारत में किस भाषा के समर्थक थे? अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू या संस्कृत? तो फ्रेडरिक पिनकॉट जो थे वो हिंदी के समर्थक थे। आंसर होगा बी। प्रश्न है, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, बालकृष्ण भट्ट या भारतेंदु प्रताप नारायण मिश्र में से इतिहास तिमिर नाशक पुस्तक के लेखक का नाम क्या है?
तो इतिहास तिमिर नाशक पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? आपका आंसर है राजा शिव प्रसाद सितार हिंद। तो इनकी तीन पुस्तकें हैं जो आपको याद रखनी है, मानव धर्म सार, इतिहास तिमिर नाशक और राजा भोज का सपना। इनमें से कोई भी पुस्तक पूछ ली जा सकती है। सर सैयद अहमद खां की भाषा नीति का विरोध हिंदी के किस लेखक ने किया है? बताइए दोस्तों, सर सैयद अहमद खां की जो भाषा नीति थी उसका विरोध किसने किया है? सदा सुखलाल ने, लक्ष्मण सिंह ने, भारतेंदु हरिश्चंद्र ने या राजा शिव प्रसाद सितारे ने? तो सर सैयद अहमद खां की भाषा नीति का विरोध किया है भारतेंदु हरिश्चंद्र ने। अगला क्वेश्चन है, हिंदी गद्य का सूत्रपात कब से माना जाता है? 1850 ईस्वी से, 1900 ईस्वी से, 1920 से या 1800 से? तो हिंदी गद्य का सूत्रपात माना जाता है 1800 ईस्वी से। अगला क्वेश्चन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी गद्य के प्रवर्तकों में इनमें से किसे स्थान दिया है? हिंदी के गद्य के जो प्रवर्तक हैं उनमें आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किसे स्थान दिया? इंशाअल्लाह खां को, श्रद्धाराम फुल्लौरी को, भारतेंदु को या सदा सुखलाल नियाज को? तो आपका आंसर होगा डी, मुंशी सदा सुखलाल नियाज को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी गद्य के प्रवर्तकों में स्थान दिया है। प्रार्थना समाज की स्थापना इनमें से किसने की है? केशव चंद्र सेन ने, एनी बेसेंट ने, राजा राम मोहन राय ने, दयानंद सरस्वती ने। तो प्रार्थना समाज की स्थापना इनमें से की है ए केशव चंद्र सेन ने। अगला क्वेश्चन है, प्रार्थना समाज की स्थापना कब हुई थी? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रार्थना समाज की स्थापना कब हुई थी? 1800 में, 1868 में, 1828 में या 1867 में? तो आपका आंसर होगा डी, 1867 में। आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है कि आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? स्वामी दयानंद, स्वामी विवेकानंद, शंकराचार्य या केशव चंद्र सेन? तो आर्य समाज की स्थापना की थी स्वामी दयानंद ने। आपका आंसर होगा ए। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ब्रह्म समाज के संस्थापक इनमें से कौन से थे? केशव चंद्र सेन, दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय, विवेकानंद। तो ब्रह्म समाज के संस्थापक इनमें से थे राजा राम मोहन राय, सी आंसर होगा। दोस्तों आज की वीडियो में 25 प्रश्न ही करेंगे, अगले 25 प्रश्न आपको अगली वीडियो में देंगे। देखिए, पंजाब में उर्दू का विरोध करने वाले और हिंदी के समर्थक विद्वान कौन थे? गुरु गोविंद सिंह, श्रद्धाराम फुल्लौरी, नवीन चंद्र राय या लाला लाजपत राय? तो पंजाब में उर्दू के विरोध करने वाले और हिंदी के समर्थक थे सी नवीन चंद्र राय। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कीजिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।